पानी पीते हैं तो पानी बड़ी मात्रा में food कैनाल से गुजर कर निचले पेट की दिवार पर गिरता है इससे GI tract और पेट के आसपास के organs को नुकसान पहुंचने की संभावना पड़ जाती है अगर आप लंबे समय तक खड़े होकर पानी पीएंगे तो digestive disorders और heart related problems हो सकती है arthritis भी हो सकता है जब आप खड़े होकर पानी पीते हैं तो आपकी body में fluids का balance disturb होता है और आपके जोडों में fluid यानि की पानी इकठा होना शुरू हो जाता है जो बाद में arthritis जोडों का दर्द या फिर gout का रूप ले लेता है अगर आप खड़े होकर पानी पीते हैं तो आपक प्यास जल्दी से शांत नहीं होती है बैठ कर घूंट घूंट करके पानी पीएंगे तो प्यास जल्दी से बुझ जाएगी तो खड़े होकर जब पानी पिया जाता है तो पानी तेजी से kidneys के माध्यम से बिना चने ही गुजर जाता है इससे kidneys ठीक से उसे filter नहीं कर पाती औ और kidney और bladder में impurities यानि की गंदगी इकठा होनी शुरू हो जाती है इसके कारण बार बार urinary tract infections होते है kidneys भी इसके कारण permanently damage हो सकती है दोस्तों as you know कि पानी हमारी body के pH level को भी maintain करता है लेकिन ये तभी कर पाता है जब आप बैठ कर घूंट घूंट करके पानी पिएंगे तो य बाडी में acid का level बढ़ना शुरू हो जाएगा और अगर आपकी बाडी में acid level जादा है तो ये बहुत सारी बिमारियों की जड़ है अगर आप खड़े होकर पानी पीते हैं तो ये heartburn और पेट के अलसर का कारण भी बन सकता है खड़े होकर पानी पीना हमारे पूरे के पूर system activate होता है जिससे आपके शरीर की सारी nerves tense हो जाती है लेकिन जब आप बैठ कर सिप सिप करके पानी पीते हैं तो हमारी बॉडी में parasympathetic system जिसे rest and digest system भी कहते है वो activate होता है जिससे आपकी muscles और आपकी senses काम होती है और digestion अच्छे से होता है तो ये थे खड़े होकर पानी पीन चानी बॉड़े होता है